हलो बच्चों आज मैं आपके सामने उपस्तित हुई हूँ कक्षा नौ की पाठे पुस्तक शितिच भाग एक के पहले पाठ को ले करके जिसका नाम है दो बैलों की कथा और जिसके लेखक हैं श्री मुंशी प्रेमचंद जी पाठ को आगे बढ़ाने से पहले हम पहले लेखक परिचय देखेंगे जिसमें हम मुंशी प्रेमचंद की जीवन के बारे में थोड़ा विस्तार पूर्वक जानने की चेश्टा करेंगे तो चलिए प्रेमचंद जी का जन्म सन 1880 में बनारस के लमही गाओं में हुआ था उनका असली नाम अर्थात मूल नाम धन्पत राय था प्रेमचंद का जन्म और उसके बाद उनके बच्चपन में जो उनके साथ भी था वहां किसी घटनाओं से कम नहीं था बच्चपन में उन्हें बहुत ही अभावों में दिन को गुजारना पड़ा और उनकी शिक्षा बिये तक ही हो पाई थी उन्होंने शिक्षा बिभाग में नौकरी की परंतु असहयोग आंदोलन में सक्रिय भाग लेने के लिए उन्हें सरकारी नौकरी से त्याग पत्र देना पड़ा और उन्होंने लेखन कार्य के प्रती पूरी तरह से अपने आपको जोग दिया अर्थात समर्पित कर दिया सन 1936 में इस महान कथाकार का दिहान्त हो गया था प्रेमचंद के कथा साहित्य का संसार पहुत ही व्यापक है उसमें मनुष्य ही नहीं अपितु पशुपक्षी को भी अद्भुत आत्मियता मिली है बड़ी से बड़ी बात को सरल भाषा में सीधे और संशेप में कहना प्रेमचंद के लेखन की प्रमुख विशेश्ता रही है उनकी भाषा सरल, सजीव एवं मुहावरेदार है तथा उन्होंने अर्भी, फार्सी और अंग्रेजी के प्रचलित शब्दों का प्रियोग कुशलता पूर्वक किया है तो आज हम जिस कथा की और पाठ की और बढ़ने जा रहे हैं, उसके बारे में मैं आपको कुछ विशेश बातें जरूर बताना चाहूंगी जो की है, ये जो पाठ है दो बैलों की कथा, इस कहानी के लेखक जैसा कि मैंने आपको बताया मुन्शी प्रेमचंद जी है मुन्शी प्रेमचंद जी ने इस कहानी को आपके सामने एक शिक्षा प्रत कहानी के रूप में प्रस्तुत किया है दो बैलों की कथा की गणना प्रेमचंद के सर्वश्रेश्ट कहानियों में की जाती है और इस कहानी के माध्यम से लेखक ने एक समाज और पश्वों की भाफ नात्मक संबंद का बड़ा ही सटीक वर्णन किया है उनके हीरा और मोती नामक दो बैल सीधे साधे भारतियों के प्रतीक हैं और उनी की और संकेत किया गया है वे बार-बार आजादी के लिए संगष करते हैं जैसे जैसे हम इस पार्ट में आगे बढ़ेंगे आप पाएंगे कि किस प्रकार से हीरा और मोती नामक दो बैल अपनी संगष, पूर्वग जीवन को बीताने के लिए वे किस प्रकार संगष करते हैं और किस तरह से रड़ाई रड़ते हैं, किस प्रकार से आजादी प्राप्त करते हैं इन सारी बातों का समावेश इस पार्ठ में किया गया है और अंत में ये भी बताया गया है कि किस प्रकार आखिर कार वे सफलता प्राप्त कर ही लेते हैं और इस तरह अप्रत्यक शुरूप से या परोख शुरूप से ये कहानी आजादी के आंदोलन की भावना से जुड़ी हुई है तो बच्चों अब इनतजार किस बात का चलिए शुरू करते हैं पाड को पहला पाड दो बैलों की कथा मुशि प्रेम चंद जी ने हमिए बतानी की चेश्टा की है कि जब भी हम किसी को महा मुर्ख बताना चाहते हैं या मुर्ख कहना चाहते हैं तो हम उसकी तुलना गधे से कर देते हैं जैसे हम कहते हैं ना कि ये तो एक दम गधा है अर्थात गधा शब्द मुर्खता का परियाय बन चुका है इसी की जानकारी देते हुए उन्होंने पाठ की शुरुवात में ये कहा है कि जानवरों में गधा सबसे जादा बुद्धी हीन समझा जाता है हम जब किसी आदमी को परले दर्जे का बेवकुफ कहना चाते हैं तो उसे क्या कहते हैं गधा कह देते हैं गधा सचमुच बेवकुफ है या उसके सीधे पन उसकी निरापद शहिशूनता ने उसे ये पदवी दे रखी है इसका निश्चे नहीं किया जा सकता मुन्शी प्रेमचन जी ने ये कहा है कि गाए सिंग मारती है और ब्याई हुई गाए अर्थात ऐसी गाए जिसने अभी अभी बच्छे को जन्म दिया हो उसे कहा गया है यहां पे ब्याई हुई गाए अर्थात ब्याई हुई गाए तो अनायास ही सिहनी का रूप धारण कर लेती है अपने बच्चे की शुरक्षा के प्रती इससे ये हमें समझ में आ रहा है कि किस प्रकार से जब उसमें असुरक्षा की भावना उत्पन होती है तो वह कितनी आक्रमक हो जाती है यहां गाय को भी बताया गया है कि किस प्रकार से वह आक्रमक हो जाया करती है और ये भी बताया गया है कि कुट्ता भी बहुत गरीब जानवर है लेकिन कभी कभी उसे भी क्रोध आ जाता है किंतु किंतु गधे को कभी क्रोध करते नहीं सुना न देखा जितना चाहे गरीब को मार लो चाहे जैसी भी खराब सडी हुई घास सामने डाल दो उसके चहरे पर असंतोष की छाया बिलकुल भी दिखाई नहीं देती है बैसाख में चाहे एकात बार कुलेल कर लेता हो आपको मैं ये बताना चाहूंगी कि गधों का जो जन्म जो मास होता है वो बैसाख होता है इसलिए संस्कृत में उसे बैसाख नंदन भी कहा जाता है तो यहाँ पर यहाँ पर लेखक मुन्शी प्रेम चंजी ये कहते हैं गधे के बारे में कि बैसाख में चाहे एकात बार वो कुलेल कर लेता हो कुलेल अर्था खेल कूद थोड़ी सी मस्ती पर हमने तो उसे कभी खुश होते नहीं देखा उसकी चहरे पर एक विशाद स्थाई रूप से चाया रहता है सुख दुख या हानी लाब किसी भी दशा में उसे बदलते नहीं देखा रिश्यों मुन्यों के जितने गुण हैं वे सभी के सभी उसमें पराकाश्था को पहुँच गए हैं पर आदमी फिर भी उसे बेवकूफ कहता है सद्गुणों का इतना अनादर कहीं नहीं देखा कदाचित सीधापन संसार के लिए उप्युक्त नहीं है देखे न भारतवासियों की अफरीका की क्या भारतवासियों की अफरीका में क्या दुर्दशा हो रही है क्यूं अमेरिका में उन्हें घुसने भी नहीं दिया जाता है क्यूं नहीं घुसने दिया जाता है क्यूंकि बेचारे शराब नहीं पीते चार पैसे कू समय अर्थात बुरे समय के लिए बचा कर रखते हैं और तो और जीतोर मेहनत भी करते हैं किसी से लडाई जगड़ा बिलकूल नहीं करते चार बाते सुनकर गम को खा जाते हैं और फिर भी बदनाम हैं कहा जाता है वे जीवन के आदर्श को नीचा करते हैं अगर वे भी इट का जवाब पत्थर से देना सीख जाते तो शायद वे भी सब्य कहलाते अब जापान की मिसाल ही सामने ही है एक ही विजय ने उसे संसार के सब्य जातियों में गणने बना दिया है गण अर्थात गणनिय यानि की सम्मानित बना दिया गया है लेकिन गधा गधे का एक और छोटा भाई है जो उससे थुड़ा कम गधा है और ये कौन है ये है बैल जिस अर्थ में हम गधे का प्रियोग करते हैं कुछ उसी से मिलते जुलते अर्थ में बच्छिया के ताव का भी प्रियोग करते हैं कुछ लोग बैल तो शायद बेवकूफों में सर्वशेष्ट कहते हैं मगर हमारा ऐसा विचार नहीं है बैल कभी कभी मारता भी है लेकिन कभी कभी अडियल बैल भी देखने में आता है और और भी कई रीतियों से अपना असंतोश वो प्रकट कर ही देता है आपने देखा होगा यहाँ पर लेखा कह रहे हैं कि बैल को मैंने अकड़ते भी देखा है धीड हो जाते हैं नहीं करना है काम मतलब नहीं करना है तो यहाँ पर मुन्शी प्रेमचंजी कहते हैं कि मैंने बैलों को जिस प्रकार से ये कहा गया है कि वे थोड़े कम गधे हैं अर्थात कम मूर्खे हैं गधे से लेकिन उन्हें भी कभी-कभी गुसा आता है वे भी कभी-कभी मारते हैं कभी-कभी अडियल हो जाते हैं और भी कई रितियों से वो अपने असंतोश को प्रकट कर देते हैं अतह एव उसका स्थान गधे से नीचा ही माना जाता है आगे ये बताया गया है कि जूरी काची जूरी काची एक किसान का नाम है तो उसके दो बैलों के नाम थे हीरा और मोती दोनों पच्छाई जाती के थे पच्छाई बैलों में गायों में एक जाती का नाम है तो ये दोनों बैल पच्छाई जाती के थे देखने में सुंदर और काम में चौकस उनकी डील डॉल भी अच्छी थी काफी उंचे थे बहुत दिनों साथ रहते रहते दोनों में भाई चारा भी हो गया था दोनों आमने सामने या आसपास बैठे हुए कितना सुन्दर वंडन यहां पर मुंशी प्रेमचन जी ने बैलों की की है मैं चाहूंगी क आप इसे ध्यान से सुनें दोनों आमने सामने या आसपास बैठे हुए एक दूसरे से मूख भाषा अर्थात बिना कुछ बोले हुए सामने वाले कि मन की बात को जान लेते थे अर्थात उनकी मूख भाषा में वे विचार विनमय करते थे एक दूसरे के मन की बात कैसे समझ जाता था ये हम नहीं कह सकते अवश्य ही उनमें कोई ऐसी गुप्त शक्ती थी जिससे जीवों में शेष्ठता का दावा करने वाला मनुष्य वन्चित है दोनों एक दूसरे को चाट कर आपने कई बार देखा होगा बैल गाए एक दूसरे को चाट कर अपना प्रेम व्यक्त करते हैं तो दोनों एक दूसरे को चाट कर और सूंग कर अपना प्रेम प्रकट करते थे कभी कभी दोनों सिंग भी मिला लिया करते थे और विग्रह नाते से नहीं कि हम लड़ रहे हैं हम अलग हो जाएंगे ऐसी कोई भावना नहीं थी यहां पर एक साथ रहते हैं तो एक साथ खेलते हैं एक साथ मस्ती करते हैं और फिर अपना-पना काम करते हैं तो उस भावना के नाते, विग्रक से के नाते ये सब नहीं किया जाता था, केवल और केवल विनोद के भाव से, आत्मियता के भाव से, जैसे दोनों में बहुत ही घनिष्टता होते ही, धौल धप्पा होने लगता था, धौल धप्पा, ये जो शब्द है, कई बार बच्चे खेल खेलते हैं, एक दूसरे को छू करके भाग जाते हैं, तो इसी प्रकार का विनोद या हास से, बैल भी आपस में करते थे, एक दूसरे को छूते और धौर धौर भाग जाते थे, इसे ही धौल धप्पा कहा गया है, इसके बिना दोस्ती कुछ फुस फुसी, कुछ हल किस ही रहती है जिस पर जादा विश्वास नहीं किया जा सकता जिस वक्त ये दोनों बैल हल या गारी में जोत दिये जाते हैं अर्थात जब उन्हें हल के साथ बांध दिया जाता है और वो अपनी गर्दन हिला हिला कर चलते हैं उस वक्त हर एक की ये चेश्टा होती है कि जादा से जादा बोच मेरी ही गर्दन पे रहे यहाँ पर मैं ये कहना चाहूंगी कि कितनी अच्छी प्यारी दोस्ती का यहाँ पर हमें सबूत मिल रहा है दोनों बैल आपस में इतने अच्छे दोस्त इतने गनिष्ट दोस्त बन गए थे कि कोई भी एक कोई भी एक बैल ये नहीं चाहता था कि मेरे मित्र को अधिक भार ढोना पड़े इसलिए वह कोशिश करता था कि जादा से जादा भार उसी के कंधों पर रहे दिन भर के बाद दो पहर या संध्या को दोनों खुलते तो एक दूसरे को चाट चूट कर अपनी थकान मिटालिया करते थे और नाद में खली भूसा पर जाने के बाद दोनों साथ उठते और साथ नाद में मुह डालते और साथ ही बैठते ये थी पक्की दोस्ती की निशानी और एक मुह अगर हटा लेता था नाद से तो दूसरा भी अपना मुह अपने आप ही हटा लेता था सैयों की बात सैयों की बात तो ये हुई कि जूरी ने एक बार गोई को ससुराल भेज दिया जो उनका जो मालिक था जूरी और उसने क्या किया कि ससुराल से ये फरमाश हुई कि हमें खेत जोतने के लिए बैलों की आवशकता है तो उसने क्या किया कि गोई को ससुराल भेज द को क्या मालुम की वे क्यों भेजे जा रहे हैं वे समझे मालिक ने हमको बेच दिया अपना ये बेचा जाना उन्हें बिलकुल अच्छा ना लगा कौन जाने पर जूरी के साले गया को घर तक गोई ले जाने में दातों पसीना आ गया यहां पर मुंशी प्रेमचंजी कह रहे ह हैं कि यह बात यहां बताई गई है कि किस प्रकार से जूरी अपने दोनों बैल अर्थाथ हीरा और मोती दोनों को किसके हवाले कर देते हैंं अपने साले के हवाले जा ले जाने के लिए लेकिन वह एक इंच भी वो बैल चलने को तयार न थे हिलने को ही तयार न थे कितनी मेहनत करनी पड़ी गया को पीछे से अगर वो हागता तो दोनों दाएं और बाएं भागते पगहिया पकड़कर आगे से खिचता तो दोनों पीछे की और जोर लगाते मारता तो दोनों सिंग नीचे करके हुंकारते अगर इश्वर ने उन्हें वानी दी होती तो जूरी सेवे पूछते कि तुम हम गरीबों को क्यों निकाल रहे हो हमने तो तुम्हारी सेवा करने में कोई भी कसर नहीं उठा रखी तो आपने देखा कि यहां पर गया जो कि दोनों बैलों को अपने घर ले जाना चाता था लेकिन बेचारे जानवर ये नहीं जानते थे कि उन्हें कहां ले जाया जा रहा है और क्यों ले जाया जा रहा है ये बड़ी ही विडंबना थी इसलिए यहां पर यह बताया गया है कि यदि इश्वर ने उन्हें बोलने की शक्ति दी होती तो वे जरूर अपने मालिक से अपने दिल की विथा कह पाते अब आगे बढ़ते हैं अगर इतनी मेहनत से काम न चलता था तो और काम ले लेते यह आपस में मुक भाषा में बात कर रहे हैं हीरा और मोती हमें तो तुम्हारी चाकरी में मर जाना भी कबूल था हमने कभी दाने चारे की शिकायत नहीं की तुमने जो भी कुछ खिलाया वह सिर जुका कर खा लिया फिर तुमने हमें इस जालिम के हाथ क्यूं बेच दिया यहाँ पर मुझ्शी प्रेमचंजी कह रहे हैं कि वे आपस में मुख भाषा में बात करते हुए एक दूसरे से बात कर रहे हैं कि आखिर मालिक न हमें क्यूं बेच दिया भला इन जानवरों को क्या पता कि उन्हें कहा ले जा रहे हैं क्यूं ले जा रहे हैं बट वो अपनी विथा को एक दूसरे से बाट कर संतुष्टी प्राप्त कर रहे थे संध्या समय दोनों वैल अपने नए स्थान पर लगभग पहुँच गए दिन भर के भूखे थे लेकिन जब नांद में लगाए गए तो एक ने भी उसमें मूह नहीं डाला दिल तो भारी हो रहा था जिसे उन्होंने अपना घर समझ के रखा था वह आज उनसे छूट गया था ये नया घर नया गाउं नये आदमी उन्हें बेगानों से लगते थे ये बात कितनी सजीव लगती है कितनी सही बात लिखी है कि भला पश्वों को क्या पता कहा जा रहे हैं और नई जगा पे जाके हर चीज उन्हें बेगानी लगती है हर लोग उसे बेगाने लगते है वो अपना पन वहाँ पर उन्हें मिल नहीं पाता है दोनों ने अपनी मूख भाशा में सलह की एक दूसरे को कनक्यों से देखा कनक्यों यानि तेड़ी आँखे करके देखा एक दूसरे को और वहीं पर लेट गए जब गाओं में सोता पड़ गया तो दोनों ने जोर मार कर पगहे तुड़ा डाले और घर की तरफ चले पगहे बहुत मजबूत थे पगहे यानि रसी को कहा जाता है आप देखते होंगे गाओं में या जहां कहीं पर भी पश्मों को बांधा जाता है तो उनके गले में रसी बांधी जाती है उसे ही यहाँ पर पगहे कहा गया है यह अनुमान नहों हो सकता था कि कोई बैल उन्हें कैसे तोड़ सकेगा पर इन दोनों ने इस समय दुगनी शक्ती यानि दूनी शक्ती उनके अंदर अपने आप आ गई थी और एक ही जटके में रसियां तूट गई और वे स्वतंत्र हो गए अब जैसे ही स्वतंत्र हुए तो जूरी प्राता काल सोकर उठा तो देखा कि दोनों बैल चर्नी पर खड़े हैं दोनों की गर्दनों में आधा आधा गराव लटका है घुटने तक पाउं की चर से सने हुए हैं भरे हुए हैं और दोनों की आखों में विद्रोहमय स्निह जलक रहा था अर्थात ऐसा लग रहा था कि वे अपने मालिक से कुछ कहना चाहते हैं कुछ अपने अपनी शिकायतों का पिटारा खोलना चाहते हैं जूरी बैलों को देखकर स्नेह से गदगद हो उठा दौड कर उसने उन्हें गले लगा लिया प्रेमा लिंगन और चुम्बन का यह दृष्य बड़ा ही मनोहर था जब पशु किसी दूसरे घर में लेके गए हूं और वहां से रस्सी तोड करके जब वापस अपने मालिक से मिलने आते हैं तो यहां पर पशु और मनुष्य के बीच का जो भावनात्मक दृष्य है वो बहुत ही सुन्दर तरीके से पताया गया है घर और गाओं के लड़के जमा हो गए और तालिया बजा बजा कर उन्होंने उनका स्वागत किया गाओं के इतिहास में ये घटना अभूत पूर्व ना होने पर भी बड़ी ही महत्वपून थी बाल सभा ने तो निश्चे किया कि दोनों पशु वीरों को अभी नंदन पत्र देना चाहिए कोई अपने घर से रोटियां ले आया तो कोई जाके गुड ले आया कोई जाके चोकर ले आया और कुछ बच्चे जाकर के भूसी ले आये अर्थात वह वे बैलों को खुश करना चाहते थे इन में से एक बालक ने कहा ऐसे बैल किसी के पास नहीं होंगे तो दूसरे ने उसका समर्थन करते हुए कहा इतनी दूर से दूनों अकेले चले आये तीसरा बोला बैल नहीं है वे उस जनम के आदमी है इसका प्रतिवाद करने का किसी के अंदर साहस ना हुआ प्रतिवाद अर्थात विरोध करने का क्यूंकि नतीजा तो सामने था तो जूरी की स्त्री ने बैलों को जब द्वार पर खड़े देखा तो वो जल उठी बोली कैसे नमक हराम बैल है ये कि एक दिन में वहां काम न किया और भाग खड़े हुए जूरी अपने बैलों पर ये आकशेप न सुन सका ये जो इलजाम लगाया था उसकी पत्री ने ये बिलकुल जूरी बरदाश न कर सका और उसने कहा नमक हराम क्यूं है चारा दाना न दिया होगा तो क्या करते स्त्री ने रोप के साथ कहा बस तुम ही तो बैलों को खिलाना जानते हो और तो सभी बस पानी पिला पिला के रखते हैं जूरी ने चिड़ाया चारा मिलता तो क्यूं भागते स्त्री थोड़ी सी चिड़ गई जूरी की बातों को सुन करके स्त्री चिड़ गई और उसने कहा भागे इसलिए कि वे लोग तुम जैसे बुद्धूं की तरह बैलों को सहलाते नहीं हैं खिलाते हैं रगड कर जोतते भी हैं काम लेते हैं ये दोनों ठहरे काम चोर भाग निकले वहां से अब देखूं कहां से खली और कहां से चोकर मिलता है सूखे भूसों के सिवा कुछ न दूगी इनको खाए चाहे मरे और वही हुआ मजूर को कड़ी ताकीत कर दी गई यानि आदेश दिये गए कि बैलों को खाली सूखा भूसा ही दिया जाना चाहिए बैलों ने नाद में मुह डाला तो फिका फिका सा लगा न कोई चिकनाहट थी न कोई रस था क्या खाएं आशा भरी आँखों से द्वार की और वे सभी ताकने लगे जूरी ने मजूर से कहा थोड़ी सी खली क्यों नहीं डाल देता बे मालकिन मुझे मार ही डालेगी चुरा कर डाला ना दादा पीछे से तुम भी उन्ही किसी कहोगे अर्थात यहाँ पर जो स्नेह की भावना है जूरी के मन में अपने बैलों के प्रती उसे यहाँ पर व्यक्त किया जा रहा है क्यूंकि जूरी की पत्नी ने तो कुछ भी देने से मना कर दिया तो खाली भूसा रूखा सूखा ना स्वाध ना रस तो अब क्या होगा तो अपने बैलों को इस तरह से देखते हुए जूरी ने कहा कि भाई थोड़ी कुछ डाल दो तो उसने कहा ना बाबा मैं तो नहीं डालूंगा क्यूंकि मैं डालूंगा उनके खाने में तो आप फिर मेरी साइड ना ले करके उनकी तरफ हो जाओगे दूसरे दिन जूरी का साला फिर आया और बैलों को ले चला अबकी अबकी उसने दोनों को गाड़ी में जोता खाली नहीं ले गया अबकी उसने दोनों को जैसे बैल गाड़ी होती है तो आगे दोनों को जोत दिया अर्था बांद दिया दो-चार बार मोती ने गाड़ी को सड़क की खाई में गिराना चाहा क्यूंकि अंदर से विद्रो होता था ही गुस्सा तो भरा था ही पर हीरा ने समहान लिया क्यूंकि वो जादा शेहनशील था संध्या समय घर पहुँचकर उसने दोनों को मोटी रस्यों से बांधा और कल की शरारत का मज़ा चखाया फिर वही सूखा भूसा फिर से डाल दिया अपने दोनों बैलों को खली चूनी सब कुछ दे देखिए यहाँ पर प्रेमचन जी बताने की चेश्टा कर रहे हैं कि किस प्रकार से जब आपस में जो आत्मियता होनी चाहिए जो भावना होनी चाहिए प्रेम की यदि आपका अपने पश्वों के साथ ना हो तो किस तरह से विवहार किया जाता है यहाँ पर गया ने क्या किया कि अपने बैलों को अपने जानवरों को उसने अच्छे से खली चु का भूसा डाल दिया एक तरह से वह उनसे बदला लेना चाहता था कल का आगे देखते हैं दोनों बैलों का ऐसा अपमान कभी भी नहीं हुआ था जूरी इन्हें फूल की जड़ी से भी बिलकुल चूता ना था और उसकी टिटकार पर दोनों उड़ने लगते थे टिटकार अर सम्मान की व्यथा तो था ही पर उस पर मिला क्या खाने को सूखा भूसा एक तो इतनी बेजती हुई हीरा और मोती की और उसके बाद भी खाने को क्या दिया गया ने खाने को दिया सूखा भूसा नात की तरफ आखे तक न उठाई उन दोनों ने दूसरे दिन गया ने बैलो को हल में जोता पर इन दोनों ने जैसे पाउं न उठाने की कसम खा रखी थी वो मारते मारते ठक गया गया वैलों को मारते मारते ठक गया पर दोनों ने पाउं तक नहीं उठाया एक बार जब उस निर्दई ने हीरा की नाक पर खूब डंडे जमाए तो मोती का गुस्सा काब के बाहर हो गया हल लेकर वो भागा हल रसी जुआ जोत सब टू टाट कर अपने आफिं बराबर हो गए गले में बड़ी बड़ी रसियां ना होती तो दोनों पकडाई में नहीं आते यह तो शुक्र है कि उनके गले अस्यां थी लोग उसे लोग भाग भाग कर उन बैलों को पकड़ पा रहे थे नहीं तो जिस तरह का विवहार गया और उसके आदमी कर रहे थे हीरा और मोती के साथ वह बिलकुल ही सहने लायक नहीं था इसलिए दोनों जो बैल थे हीरा और मोती दोनों बहुती विद्रों पे आ गए थे हीरा ने मूख भाशा में कहा मूख भाशा अर्थात एकदम चुप चाप कि भागना व्यर्थ है मोती ने उत्तर दिया तुम्हारी तो इसने तो जानी ले ली थी अपकी अपकी बड़ी मार पड़ेगी तो दूसरे ने कहा पढ़ने दो बैल का जनम लिया है तो मार से कहा तक बचेंगे गया दो आदमियों के साथ तोड़ा आ रहा है दोनों के हाथ में क्या थी लाठिया थी मोती बोला कहो तो दिखा दूँ कुछ मज़ा मैं भी मारी जाती का ये धर्म नहीं है मोती दिल में एट कर रह गया गया आ पहुचा और दोनों को पकड़ कर लेके वापस अपने घर चला गया कुशल हुई कि उसने इस वक्त मार पिट नहीं की नहीं तो यदि गया मार पिट पर उतारू हो जाता तो दोनों बैल भी विद्रोग कर लेते उन्होंने अपना मन उसी प्रकार से बना लिया था तो मोती भी पलट जाता उसके तेवर देखकर गया और उसके सहायक सभी समझ गये कि इस वक्त टाल जाना ही मसलत है अर्थात हितकर है आज दोनों के सामने फिर से वही सूखा भूसा लाकर रख दिया गया था दोनों चुपचाप खड़े रहे घर के लोग भोजन करने लगे उस वक्त छोटी सी लड़की दो रोटिया लिये निकली और दोनों के मूँ में देकर वो चली गई उस एक रोटी से इनकी भूख भला क्या शांत हो सकती थी पर दोनों के हिर्दे को मानों भोजन मिल गया हूँ यहां भी किसी सज्जन का वास है लड़की भैरो की थी और उसकी मा मर चुकी थी और सौतेली मा उसे हमेशा मारती रहती थी इसी लिए शायद इन बैलों से उसे एक प्रकार की आत्मियता हो गई थी अपना पन लगने लगा था वो अपनी तकलीफ को इन बैलों के तकलीफ के साथ जोड कर दिखती थी दोनों दिन भर जोते जाते डंडे खाते अड़ते शाम को ठान पर बांदिये जाते और रात को वही बाली का फिर से उन्हें दो रोटियां खिला जाती प्रेम के इस प्रसाद की यह बरकत थी कि दो दो गाल सूखा भूसा खाकर भी दोनों दुर्बलना होते थे क्योंकि वो सिर्फ मातर भोजन नहीं थे अपितु प्रेम मैं प्रेम से लिफ्ट वपोजन था मगर दोनों की आँखों में रोम रोम में विद्रो भरा हुआ था एक दिन मोती ने मुक भाशा में कहा अब तो सहा नहीं जाता हिरा क्या करना चाहते हो एकाथ को सींगों पर उठा कर फेक दूँ लेकिन जानते हो वो प्यारी लड़की जो हमें रोटियां खिलाती है उसी की लड़की है जो इस घर का मालिक है या बेचारी अनाथ न हो जाएगी तो मालिक को न फेक दूँ वही तो उस लड़की को मारती है मालकी को फेक देता हूँ लेकिन औरत जात पर सिंग चलाना मना है ये भूले जाते हो तुम तो किसी तरह निकल नहीं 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 देते हो बताओ तुड़ा कर भाग चले क्या हाँ यह मैं स्विकार करता हूँ लेकिन इतनी मोटी रसी भला तूटेगी कैसे इसका एक ही उपाय है पहले रसी को थोड़ा सा चबा लो और फिर एक ही जटके में तोड़ देंगे रात को जब बाली का रोटी खिला कर चली गई तो दोनों रसीयां चबाने लग गए पर मोटी रसी मूँ में न आती थी बेचारे बार बार जोर लगा कर रह जाते थे सहसा घर का द्वार खुला और वही लड़की फिर निकली दोनों सिर जुका कर उसका हाथ चाटने लगे दोनों की पूँछे खड़ी हो गई थी मानों वो पूरा एकदम जागरुक हो चुके थे कि अब बस भाग नहीं है उसने उनके मात्य सहलाए और बोली खोले देती हूँ चुपके से भाग जाओ नहीं तो यहां लोग मात डालेंगे आज घर में सलाह हो रही थी कि इनकी नाकों में नात डाल दिये जाएं तो यह एक यह एक सूचना लड़की ने बैलों को दी उसने गराव खोल दिये यह गराव अर्थात बांधने की जगा जहां पर जानवरों को बांधा जाता है उस स्थान को कहते हैं पर दोनों चुपचाब खड़े रहे मोती ने अपनी भाशा में पूछा अब चलते क्यों नहीं हीरा ने कहा चले तो लेकिन कल इस अनात पर फिर आफ़त आ जाएगी सब इसी पर संधे करने लगेंगे सहसा बाली का चिल्लाने लगी और बोली दोनों फूफा वाले बैल भागे जारे हैं ओ दादा, दादा, दोनों बैल भागे जारे हैं, जल्दी दोड़ो गया हरबड़ा कर भीतर से निकला और बहलों को पकड़ने चला वे दोनों भागे गया ने पीछा किया और भी वे तेज हुए गया ने शोर मचाया फिर गाओं के कुछ आदमियों को भी साथ लेने के लिए लोटा दोनों मित्रों को भागने का मौका मिल गया सीधे दोरते चले गए यहां तक की मार्ग का ग्यान तक न रहा जिस परचित मार्ग से आये थे उसका यहां पता न था नए नए गाओं मिलने लगे दोरते दोरते तब दोनों एक खेत के किनारे खड़े होकर सोचने लगे कि अब क्या करना चाहिए हीरा ने कहा मालूम होता है हम रहा भूल गए हैं तुम भी बेताहाशा भागे वहीं उससे मार गिराना था उससे मार गिराते तो दुनिया क्या कहती वह अपना धर्म छोड़ दे लेकिन हम अपना धर्म भला कैसे छोड़ेंगे दोनों भूग से व्याकुल हो रहे थे कि खेत में मटर खड़ी थी मटर की फसल खड़ी थी रह रहकर आहट ले लेते थे कोई आता तो नहीं आसपास कोई है तो नहीं जब पेट भर गया तो दोनों ने आजादी का अनुभव किया तो मस्त होकर उचलने कूदने लगे पहले दोनों ने डकार ली और फिर सिंग मिलाए और एक दूसरे को ठेलने लगे मोती ने हीरा को कई कदम पीछे हटा दिया यहां तक कि वखाई में भी गिर गया तब उसे भी क्रोध आया संभल कर उठा और फिर मोती से मिल गया मोती ने देखा कि खेल में जगडा हुआ चाहता है तो किनारे हट जा तो बच्चों अब तक की कहानी जितनी हमने पढ़ी है उस पर आधारित कुछ प्रश्न मैं आपके समक्ष दिखा रही हूँ जिसमें से पहला प्रश्न है जूरी काच्छी के कितने बैल थे और उनके क् नाम थे आप लोगों ने अगर कहानी को पढ़ा और समझा है तो ये बता दूं कि जूरी काच्छी के दो बैल थे जो बहुत ही सुन्दर सुडॉल और लंबे चोड़े थे और उनके नाम क्या थे हीरा और मोती दूसरा प्रश्न है इस पार्ट से संबंधित कि मोती द्वार दिये गए प्रश्न की उसने कहा था कि अपकी बार बड़ी मार पड़ेगी इस पर हीरा का क्या जवाब था उसकी क्या प्रतिक्रिया थी तो यहां पर जब मोती हीरा से कुछ कह रहा था तो इस बात पर कि अपकी बार बड़ी मार पड़ेगी इस पर हीरा ने कहा था कि बैल का आखिर जन्म लिया है तो मार से क्या डरना मार तो पड़ी गी ही क्यूंकि हमने बैलों का जन्म लिया है और आखरी कहानी में कहानी के अंतिम भाग में जो हमने देखा कि छोटी सी जो लड़की थी जो हमेशा उन्हें रोटिया खिलाया करती थी प्रेम पूर्वक वह छोट से लड़की कौन थी और उसे बैलों से आत्मियता क्यों हो गई थी तो जैसा कि हमने इस भाग में जाना कि वो छोटी सी लड़की जो थी वह भैरों की पुत्री थी या उसकी लड़की थी तथा उसे अपनी कहानी अर्थात मैंने आपको इस पाट में बताया कि किस प्रकार से उसकी अपनी मा की मृत्थी हो जाती है और उसकी जो सौतेली मा थी वो उसे बहुत मारती पीड़ती थी उसके साथ अच्छा विवहार नहीं करती थी तो वो अपनी इस जिंदगी की तुलना, अपनी जीवन की तुलना वह किसी हद तक इन दोनों बैल अर्थात हीरा और मोती से करने लग गई थी इसलिए शायद उससे वही दशा उनके साथ भी होते हुए प्रतीत हो रही थी इसलिए उन दोनों बैलों से आत्मेता उन्ची हो गई थी तो बच्चों आप इन सवालों का जवाब हमें लिख कर अवश्य भेजे या हो सके तो अपने मित्र के साथ चर्चा करें धन्यवाद